Namaste dosto, swagat hai apka Anshima_boutique channel में। दोस्तों आज मैं आपको इस video में बताने वाली हूँ कि हम अपने बैक नेक डीप के हिसाब से अपना shoulder कितना रखेंगे। दोस्तों हम हर साइज़ में अलग-अलग नाप से अलग-अलग shoulder रखते हैं। हमें कितना डीप नेक बनाना है, boat neck बनाना है, जो भी बनाना है उसके हिसाब से shoulder का नाप अलग-अलग होता है। तो दोस्तों वही मैं आपको आज इसमें बताने वाली हूँ कि किस साइज़ में कितना रखेंगे। दोस्तों अगर आपको ये video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हमारा ब्लाउज है जिसमें मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे इसमें नाप रखते हैं। ब्लाउज़ को अपने सही से रखेंगे और यहाँ से हम इसका नाप लेंगे। तो देखिए दोस्तों ये 16 इंच है, यानी ये हमारा ब्लाउज़ 32 इंच का है। तो 32 इंच के ब्लाउज़ में हम अपना shoulder कैसे रखेंगे। दोस्तों इसका बैक नेक हमारा देख लीजिए, पहले हम बैक नेक आपको दिखा दें। इसका बैक नेक हमारा 9 इंच का है। तो 9 इंच के बैक नेक में हमने shoulder लिया है। इसमें बैक नेक के हिसाब से हमारा shoulder इसमें 4 इंच का है। देखिए ये 8 इंच का हो रहा है, तो हमारा आधा होगा 4 इंच का, क्योंकि हम अपना shoulder कपड़े को ऐसे 4 बार में रख के लेते हैं। जब हमारा इस साइज़ में हमारा बैक नेक 9 इंच का है और हमारा shoulder 4 इंच का है, तो इसी हिसाब से हम अपना किस साइज़ में कितना shoulder रखते हैं, किस आ, कौन boat neck में या फिर बंद नेक में कितना shoulder रखेंगे, वो मैं आपको इस video में पूरा स्टेप बाय स्टेप बताती जाऊंगी। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हम अपने ब्लाउज़ का नाप लगा लेते हैं। तो हमारा ब्लाउज़ 32 इंच का है, जिसकी लंबाई 30 इंच है। तो हम यहाँ 30 इंच पे एक मार्क कर लेंगे और इस मार्क को हम ऐसे सीधा कर लेंगे। हमारा बस्ट साइज़ है इसमें 8 इंच का होगा, तो हम 8 इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से इसको हम सीधा कर लेंगे। अब दोस्तों इस साइज़ में हमारा आर्म होल होगा, हम पौने छः इंच का, साढ़े पाँच इंच का रखते हैं। आप साढ़े पाँच या पौने छः भी कर सकते हैं। तो यहाँ से हम ये निशान ऐसे कर लेंगे। देखिए दोस्तों अब हमारा है इसमें कि हम shoulder कितना लेंगे और हमारा गला कितना रहेगा। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, जब हम पाँच इंच का, पाँच इंच से ज़्यादा गला रखते हैं तो उसमें shoulder कितना लेते हैं। हमारा ब्लाउज 32 के नाप का है। ब्लाउज का चौथाई हिस्सा हम लेंगे, जो हमारा आगे के पल्ले का एक पार्ट होता है वो 8 इंच का होगा। तो इसका भी आधा करके हम अपना shoulder रखेंगे। तो यहाँ से हमारा 4 इंच का होगा।
दोस्तों, हमारा कपड़ा डबल होता है, हम चार इंच का लेंगे, जब हम उसको डबल करेंगे तो वो आठ इंच का हो जाएगा। यहाँ से हमारा shoulder चार इंच का होगा और यहाँ से हम अपना ब्रॉडनेस रखेंगे पौने दो इंच का। दोस्तों, इस हिसाब से आप अपना ब्लाउज़ बनाएंगे तो आपका ब्लाउज़ एकदम परफेक्ट आएगा। देखिए दोस्तों, हमने ये shoulder ले लिया। अब हमारा गला इसमें आप पाँच इंच रखिए, छः इंच रखिए, सात रखिए, आठ रखिए या दस इंच तक हमारा ऐसे ही चला जाएगा। तो दोस्तों, दस इंच तक के, पाँच से लेके दस इंच तक का गला बनाने के लिए हम अपना shoulder अपने बस्ट के चौथाई हिस्से का आधा लेंगे, तो ये हमारा एकदम परफेक्ट होगा। अब दोस्तों, हमें boat neck जब हम बनाएंगे या फिर एक से लेके चार, साढ़े चार तक का गला बनाएंगे या फिर एकदम collar neck बनाएंगे तो हमारा shoulder कितना होगा वो मैं आपको बता रही हूँ। तो दोस्तों, जब हम अपना boat neck बनाते हैं या फिर collar neck बनाते हैं तो हमारा कपड़ा कहीं से भी फैलता नहीं है। जब हम डीप नेक बनाते हैं तो डीप नेक में जब हम नीचे टस्क लगाते हैं अपना बैक पल्ले में एक एक इंच का, तो हमारा गला ऐसे फैलता है। देखिए दोस्तों, जब हम ये ये चीज़, ये हमारा टस्क जब हम लगाते हैं तो हमारा गला ऐसे फैलता है, तो ये हमारा सही से आ जाता है। और जब हम यही collar neck या boat neck बनाते हैं या फिर अपना एकदम बंद गला बनाते हैं तो ये चीज़ ऐसे नहीं फैलता है और ये जैसे भी बना देते हैं हम वैसे ही रहता है। तो अगर हम बंद नेक में या फिर boat neck में अपना अपना shoulder इतना ही लेंगे तो वो नहीं सही होगा, यहाँ से हमारा खींचा खींचा होगा। तो इसके लिए हमें, हम जितना भी अपने बॉडी मेजरमेंट अगर हम लेते हैं तो उसमें जितना भी हम अपना तीरा नापेंगे, जैसे कितने लोग का तीरा हम नापते हैं तो तेरह होता है, बारह इंच, तेरह इंच या चौदह इंच, जितना भी हमारा तीरा निकलेगा हम उतना पूरा लेते हैं। तो इसमें मान लीजिए हमारा चौदह इंच का है तो चौदह का आधा सात इंच होगा, तो हम यहाँ से सात इंच का ही तीरा रखेंगे और प्लस इसमें हम आधा इंच सिलाई के मार्जिन का भी जोड़ेंगे तो इसमें हमारा साढ़े सात इंच का होगा। दोस्तों, हर साइज में अलग-अलग ये होता है, तो आपका जितना भी हो आप उस हिसाब से अपना नाप लीजिएगा। आपका बस्ट साइज कितना है वो मान लीजिए ये हमारा चौंतीस का अगर हो जाए तो हम यहाँ से हा, हाफ इंच और एक्स्ट्रा करेंगे। और हमारा हम जब बॉडी मेजरमेंट का लेंगे मेजरमेंट लेंगे तो बॉडी में जितना भी हमारा तीरा आएगा, shoulder आएगा, उतना हम पूरा रखेंगे। अगर हम boat neck, बंद नेक या फिर collar neck बनाएंगे तो हम पूरा रखते हैं। अब दोस्तों, अगर हमें ब्लाउज से ये चीज़ नापना हो, ब्लाउज से नाप के हमारा कोई ब्लाउज है जो डीप नेक का है और उससे हमें अपना boat neck या फिर collar neck बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे? इसमें तो हम अपने चेस्ट के हिसाब से रख लेते हैं, लेकिन जब हम कैसे जानेंगे कि हमारा ये जो ब्लाउज़ बना है उसका रियल shoulder कितना है उसको हम कैसे पता करेंगे। जब हम ब्लाउज़ से अपना तीरा निकालते हैं boat neck और coller neck के लिए, तो वो हम कैसे निकालते हैं। दोस्तों हमने बताया है आपको, हम जब डीप नेक बनाते हैं तो अपने च-, अपने चेस्ट का चौथाई हिस्से का आधा लेते हैं। तो दोस्तों इसमें भी हम उसी तरह लेंगे। हमारे चेस्ट का तो चौथाई हिस्सा जितना होगा, मान लीजिए हम बत्तीस का बनाते हैं तो चार होगा, चार में हम प्लस करेंगे दो इंच, तो चार में जब हम प्लस दो इंच करेंगे तो ये छः इंच का होगा, और जब हम इसको डबल में करेंगे तो ये बारह इंच का होगा। तो ये बारह इंच का हमारा पूरा तीरा होगा और हम तीरा हाफ करके लेते हैं तो बारह का हाफ हमारा छः होगा, तो हम यहाँ से छः इंच का तीरा लेंगे और छः इंच का तीरा लेने के बाद यहाँ से इसको ऐसे निशान लगाएंगे और ये बैक गला है, बैक नेक है हमारा, तो हम बैक का ऐसे शेप दे देंगे और इसकी कटिंग हम कर लेंगे। देखिए दोस्तों इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। दोस्तों इसी तरह से हर साइज़ का आप निकाल सकते हैं। हर साइज़ का ब्लाउज़, मान लीजिए आपको छत्तीस इंच का ब्लाउज़ बनाना है और उसका आपका डीप नेक है और उसको आपको boat neck या फिर coller neck बनाना है, तो हम पहले छत्तीस का चौथाई हिस्सा लेंगे जो नौ इंच का होगा और नौ इंच में हम प्लस दो इंच कर, सॉरी दोस्तों नौ का आधा हम shoulder लेंगे तो वो साढ़े चार होगा और साढ़े चार में हम प्लस दो इंच करेंगे तो वो साढ़े छः होगा और साढ़े छः का हम तीरा लेंगे। तो इसी तरह से हर साइज़ के ब्लाउज़ के डीप नेक के हिसाब से आप अगर coller neck बनाना है, boat neck बनाना है, तो इसी तरह से जब आप तीरा निकालेंगे तो आपका ब्लाउज़ एकदम परफेक्ट बनेगा। देखिए दोस्तों मैं आपको छत्तीस इंच के नाप में समझा दे रही हूँ क्लियरली कि आपको कैसे रखना है। देखिए दोस्तों ये हमारा बस्ट साइज़ है जो छत्तीस इंच है, यहाँ ये छत्तीस इंच है, प्लस हम इसमें डेढ़ इंच मार्जिन के लिए रखा है। अब इसमें हमारा आर्म होल है छः इंच का। देखिए दोस्तों ये छः इंच का है, ये छः इंच का हम रखेंगे और यहाँ से हमारा तीरा होगा सात इंच का। हमने अपने चेस्ट साइज का आधा किया, आधा का आधा में हमने दो इंच प्लस किया और प्लस आधा इंच हमने मार्जिन का लिया, तो इसका आधा हमारा साढ़े चार होगा। साढ़े चार में हमने दो इंच प्लस किया तो वो छः साढ़े छः इंच का हुआ और आधा इंच हमने मार्जिन के लिए रखा तो सात इंच का हुआ। देखिए हमने सात इंच पे मार्क किया है। अब दोस्तों ये हमारा coller neck होगा, तो इसका ब्रॉडनेस हम तीन इंच का रखते हैं, आप तीन साढ़े तीन पे रख सकते हैं। तो तीन इंच पे रखेंगे और आपको कॉलर बनाने के लिए यहाँ से सिर्फ एक इंच सवा इंच ऐसे ही नीचे ऐसे जाना है और यहाँ से ऐसे थोड़ा सा डीप करके ऐसे निशान लगा लेना है। अब यहाँ से हम एक इंच क्यों लिए हैं, एक इंच हमने इसलिए लिया है दोस्तों, यहाँ से हमने आ, हमें आधा इंच सिलाई का मार्जिन देना है तो आधा इंच हमारा नीचे से ये गला आता है और जब आधा इंच नीचे से हम अपना कॉलर लगाते हैं तो वो कॉलर एकदम परफेक्ट बनता है।
इसी तरह से दोस्तों हमें अपना boat neck बनाने के लिए ये हमारा तीरा होगा और तीरे में दोस्तों यहाँ से हम सिर्फ एक इंच रखते हैं जो हमारा सिलाई में जाता है और बहुत थोड़ा सा यहाँ रहता है। और इसके लिए हमें यहाँ से ये तीन इंच, साढ़े तीन इंच पे या फिर चार इंच पे आप जितना रखना चाहें रख सकते हैं, चार इंच पे ही रख लीजिए। तो लेकिन दोस्तों हम इसमें साढ़े तीन इंच पे रखते हैं। साढ़े तीन इंच से इसको ऐसे ये शेप देते हुए यहाँ हम मिला देंगे। देखिए दोस्तों ये boat neck होगा। इसी तरह से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो दोस्तों boat neck, बंद नेक और collar neck में हमें तीरा अपना इसी हिसाब से रखना होता है। और जब हम डीप नेक बनाते हैं तो उसका तीरा हम बस्ट साइज़ के हिसाब से रखते हैं, जो मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। तो दोस्तों ये video आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको इसमें कुछ डाउट है जो आपको समझ में नहीं आया है, जो आप क्लियर करना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों आप मेरी video को देखते हैं, उसे पसंद करते हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।